आपने जनपर से जूड़ी हर खबर को देखनी के लिए इंडिया लाइव नियूस को तुरंट सब्स्राइब कीजे और साथी बेल आइकन को भी दबाईए जो मक्खनपुर की पिछले काफी दिमों से लाइट की समस्या चल लई थी और मक्खनपुर नगर पंचायत होने के बाद मक्खनपुर की जनता द्वारा कई बात बताया गया मेरे संग्यान में भी था कि यहाँ पर लाइट की समस्या है हमने मानी मंत्री जी से इस बात को बर्चुल मीटिंग में कहा और उसके पुरांत भी उनके ओफिस तक जाकर भी इस बात को रखा मानी मंत्री जी ने बहुती सा हिर्दै से इस बात को सुईकार किया और मक्खनपुर की जनता के लिए अब 21 घंटे लाइट मिलेगी यह मैं आपको अस्वस्त करता हूँ मक्खनपुर की जनता को बेहद मानी पूर्जा मंत्री जी प्यार भी करते हैं और आशिरबाद भी उनका है कि अब किसी भी तरह से मक्खनपुर की जनता को विजली के मामले में कोई परिशानी नहीं होगी साथ ही एक लाइट और थी कहां से जड़ जड़ थी सब्सक्राइब को पहले नौशेरा से जो सप्लाइब मिल लाई थी मादव गंज होते हुए लेकिन अभी वर्तमान में इसको नया लाइन के निर्माड किया गया जो डायक नौशेरा से मक्खनपुर के लिए पोशित की इसको पूर में अठारा घंटे रूरल छित के साफ से सप्लाइब लेकिन विदायक जी और उर्जा मंत्री जी के सायोग से अब इस सप्लाइब को अगर पोल भी नहीं थे तो वहाँ पे बंच केवल के थुरू हम लोगों ने लाइन दलवाई है और सवागी योजना के अंदर गद नए सायोजन भी निर्गत किये गए